नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं। दीपावली पर्व के दूसरे दिन रीवा शहर के मुख्य बाजारों व गलियों में सन्नाटा छाया रहा। तीन दिन तक गुलजार रहने वाले बाजार में शुक्रवार को इक्का दुक्का लोग ही चलते फिरते न, चलते फिरते नजर आए। मान्यता है कि दिवाली और होली के दूसरे दिन खर पड़वा मानी जाती है। ऐसे में शुभ कार्य, आना जाना, लेन देन आदि नहीं किया जाता। ऐसे में लोग परिवार के कारण अपने अपने घरों में रहते हैं, घरों से नहीं निकलते, बल्कि परिवार सहित त्योहार की खुशियां मनाते हुए आराम करते हैं। इस दिन जो जहां होता है वहीं थम जाता है, जबकि भाई दूज का त्योहार मनाकर लोग शुभ काम कर सकते हैं। फिर तृतीय से उसी तरह आम जीवन पटरी पर लौट आता है। लोग अपने अपने कार्यस्थल की ओर चले जाते हैं। दुकानों और सड़कों से नदारत वाहनों को देखकर ऐसा लग रहा है जैसा शहर में कर्फ्यू है। ये स्थिति हम आपको रीवा शहर की बता रहे हैं। दिवाली की पूजा के बाद प्रतिपदा को दुकान खोलना अशुभ माना जाता है, इसलिए शुक्रवार को छोटी दुकानों से लेकर बड़े शोरूम तक हर जगह ताला लटका मिलता है। मान्यता है कि शनिवार को दूज मुहूर्त में व्यापारी पूजा अर्चना कर व्यापार की शुरुआत करते हैं। बढ़ते हैं दोपहर तक की दूसरी खबर की ओर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के केदारनाथ कार्यक्रम में शामिल होने आज सुबह उज्जैन पहुंचे। उन्होंने कार्यक्रम में वर्चुअली शिरकत की। दोनों ने महाकाल की पूजा अर्चना भी की। इस दौरान कई अन्य नेता भी उनके साथ मौजूद थे। बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केदारनाथ में शुक्रवार सुबह आदि शंकराचार्य की प्रतिमा का अनावरण उन्होंने किया। प्रदेश के 122 शिव मंदिर परिसरों में मंत्रियों, संगठन के पदाधिकारियों की मौजूदगी में केदारनाथ के कार्यक्रम का लाइव प्रसारण किया गया। शंकराचार्य की प्रतिमा का, आदि शंकराचार्य की प्रतिमा का उद्घाटन करने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ध्यान लगाया। पूजा अर्चना के बाद पीएम मोदी ने केदारनाथ धाम की परिक्रमा की। इस दौरान पीएम करोड़ों रुपए की योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। यह स्थान साल 2013 में आई प्राकृतिक आपदा से टूट गया था, जो अब फिर से बनकर उठ खड़ा हुआ है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का केदारनाथ दौरा चल रहा है।